दोस्तों, आज 7 नवंबर 2022 को BLS international services limited के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई है और इस मीटिंग में क्वार्टर टू के फाइनेंशियल रिजल्ट को अप्रूव और पब्लिश कर दिया गया है और इसके साथ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने बोनस इशू की भी अप्रूवल दे दी है। तो चलिए पहले हम लोग इस कंपनी के क्वार्टर टू के रिजल्ट को देखते हैं और उसके बाद मैं फिर आपको बोनस इशू के बारे में भी बताऊंगा। ये इस कंपनी का कंसोलिडेटेड रिजल्ट है और यहाँ सारे फिगर लैक्स में बताए गए हैं। मैं आपको फिगर्स को करोड़ में कन्वर्ट कर बताऊंगा except earning per share. Q two में रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस तीन सौ सत्तावन करोड़ है, जो क्यू वन में ये दो सौ तिहत्तर करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्यू टू में ये एक सौ नब्बे करोड़ था। तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस में ईयर ऑन ईयर सत्तासी परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी ये इकतीस परसेंट बढ़ा है। तो रेवेन्यू में तो ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर अच्छा खासा ग्रोथ दिख रहा है। क्यू टू में टोटल इनकम तीन सौ साठ करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये दो सौ छिहत्तर करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्यू टू में ये एक सौ तिरानवे करोड़ था। तो टोटल इनकम में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर सत्तासी परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी ये तीस परसेंट बढ़ा है। क्यू टू में प्रॉफिट बिफोर टैक्स छप्पन करोड़ है, जो क्यू वन में ये बत्तीस करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्यू टू में ये अट्ठाईस करोड़ था। प्रॉफिट बिफोर टैक्स में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर अंठानवे परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये तिहत्तर परसेंट बढ़ा है। क्यू टू में नेट प्रॉफिट या प्रॉफिट आफ्टर टैक्स इक्यावन करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में इकतीस करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर टू में ये सत्ताईस करोड़ था। पैट में ईयर ऑन ईयर छियासी परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी ये छियासठ परसेंट बढ़ा है। तो पैट में भी ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर अच्छी खासी बढ़त हुई है। क्यू टू में ई पी एस दो रुपये छियालीस पैसे है, जो क्यू वन में एक रुपये उनचास पैसे था और प्रीवियस ईयर के क्यू टू में एक रुपये चौंतीस पैसे था। ई पी एस में ईयर ऑन ईयर चौरासी परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर ये पैंसठ परसेंट बढ़ा है। क्यू टू में कंसोलिडेटेड एबिटा छप्पन करोड़ अस्सी लाख है, जो क्यू वन में इकतीस करोड़ छत्तीस लाख था और प्रीवियस ईयर के क्यू टू में ये सत्ताईस करोड़ छप्पन लाख था। एबिटा में ईयर ऑन ईयर एक सौ छः परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी ये इक्यासी परसेंट बढ़ा है। एबिटा में भी year on year quarter on quarter दोनों ही बेसिस पर अच्छी खासी बढ़त दिख रही है। क्यू टू में एबिटा का मार्जिन सोलह परसेंट है, जो क्यू वन में ये साढ़े ग्यारह परसेंट था और प्रीवियस ईयर के क्यू टू में ये साढ़े चौदह परसेंट था। तो एबिटा का मार्जिन भी ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर अच्छा खासा बढ़ा है। तो मुझे इस कंपनी का रिजल्ट अच्छा लग रहा है। इस कंपनी ने इसी साल अप्रैल में बोनस इशू भी किया था, वो भी वन इस टू वन के रेशियो में, और कंपनी फिर से बोनस इशू कर रही है।
इस बोनस इशू में कंपनी 20 करोड़ चौवन लाख दस हज़ार इक्विटी शेयर्स इशू करेगी और इस बोनस इशू का रेशियो भी वन इस टू वन ही रखा गया है। तो अगर रिकॉर्ड डेट पर आपके पास इस कंपनी के एक शेयर होंगे तो कंपनी आपको एक और बोनस शेयर देगी और आपके पास टोटल नंबर ऑफ शेयर्स दो हो जाएंगे। तो रिकॉर्ड डेट पर आपके पास जितने शेयर होंगे कंपनी उतना ही बोनस शेयर्स भी देगी। इस बोनस इशू से पहले इस कंपनी के पेड अप शेयर कैपिटल में नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स बीस करोड़ चौवन लाख दस हज़ार हैं और इस बोनस इशू के बाद ये बढ़कर डबल हो जाएंगे, यानी कि इकतालीस करोड़ आठ लाख बीस हज़ार हो जाएंगे और इन शेयर्स की फेस वैल्यू एक रुपये पर इक्विटी शेयर ही रहेगी। कंपनी ने अभी इस बोनस इशू की रिकॉर्ड डेट फिक्स नहीं की है। कंपनी को अभी शेयर होल्डर से अप्रूवल लेनी बाकी है और इसके लिए एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जनरल मीटिंग 2 दिसंबर को होगी। और कंपनी ने यह भी बताया है कि कंपनी बोनस शेयर्स को शेयर होल्डर्स के डीमेट अकाउंट में दो महीने के अंदर अंदर क्रेडिट भी कर देगी। दोस्तों, इस शेयर का आज का क्लोजिंग प्राइस तीन सौ उनचालीस रुपये है और इस बोनस इशू के बाद, मतलब एक्स बोनस होते ही इस शेयर का प्राइस एक सौ उनहत्तर रुपये पचास पैसे हो जाएगा। यहाँ मैंने आज का क्लोजिंग प्राइस आपको समझाने के लिए उदाहरण के तौर पर लिया है। एक्स बोनस होते ही इस शेयर का प्राइस क्या होगा, ये एक्स बोनस से पहले की क्लोजिंग प्राइस पर डिपेंड करेगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।